Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study wifi point पर, जिसमें हम आज आपके लिए लेकर आए हैं भारत में प्रथम, जिसमें हम आज आपसे डिस्कस करने वाले हैं फ्रेंड्स कि भारत में पहली बार कुछ अन्य चीज़ें कब हुई थी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमारा फर्स्ट है भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर था अप्सरा, ठीक है। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम पनडुब्बी। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी था आईएनएस चक्र। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम पनडुब्बी। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम पनडुब्बी था आईएनएस कावेरी। तो फ्रेंड्स, आप प्लीज़ इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा कि भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी था आईएनएस चक्र और भारत का प्रथम पनडुब्बी था आईएनएस कावेरी। तो फ्रेंड्स, जब आपसे ये पूछा जाएगा कि भारत का प्रथम परमाणु पनडुब्बी कौन था, तो आप बस चक्र याद रख लेना। तो याद रखना आईएनएस चक्र। और जब पूछा जाएगा कि भारत का प्रथम पर पनडुब्बी कौन सा था, तो आप याद रखना आईएनएस कावेरी और भारत का प्रथम परमाणु रिएक्टर था अप्सरा। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम विमान वाहक पोत कौन सा था? तो आप याद रखेंगे आईएनएस विक्रांत। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम मध्यम दूरी वाला missile कौन सा था? तो अग्नि था। फ्रेंड्स, मैं आपको missile से रिलेटेड एक वीडियो बना चुकी हूँ, तो मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर आई बटन में दे दूँगी, आप उसे देख लीजिएगा। भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र कौन सा था? तो पृथ्वी। तो फ्रेंड्स, आप याद रखेंगे भारत का प्रथम विमान वाहक पोत था आईएनएस विक्रांत, भारत का प्रथम मध्यम दूरी वाला missile अग्नि और भारत का प्रथम प्रक्षेपास्त्र पृथ्वी था। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारी वीडियोस लाइक नहीं की है तो लाइक कर लीजिए और हमारे चैनल पर आप नए आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल बटन प्रेस कर लीजिए। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है भारत का प्रथम आणविक केंद्र कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो तारापुर में है। नेक्स्ट है भारत का प्रथम खुला विश्वविद्यालय कौन सा था? तो आंध्र प्रदेश खुला विश्वविद्यालय। तो फ्रेंड्स, आप याद रखेंगे भारत का प्रथम आणविक केंद्र तारापुर और भारत का प्रथम खुला विश्वविद्यालय था आंध्र प्रदेश खुला विश्वविद्यालय। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट देखते हैं और हमारा नेक्स्ट है प्रथम एशियाई खेलों का आयोजन। तो फ्रेंड्स, भारत में पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन दिल्ली में हुआ था 1951 में। तो फ्रेंड्स, आप ईयर भी याद रखेंगे कि कब हुआ था, तो 1951 में हुआ था और कहाँ हुआ था, तो दिल्ली में हुआ था। और फ्रेंड्स, भारत का प्रथम विश्वविद्यालय कौन सा था? तो भारत का प्रथम विश्वविद्यालय नालंदा विश्वविद्यालय था। तो फ्रेंड्स, आप इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा। भारत का प्रथम खुला विश्वविद्यालय था आंध्र प्रदेश खुला विश्वविद्यालय। और जब आपसे पूछेगा कि भारत का प्रथम विश्वविद्यालय, तो आप याद रखेंगे नालंदा विश्वविद्यालय। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम दूरदर्शन केंद्र नई दिल्ली में था। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम नेक्स्ट देखते हैं। हमारा नेक्स्ट है भारत की प्रथम मूक फिल्म। तो फ्रेंड्स, भारत की प्रथम मूक फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र। यानी कि फ्रेंड्स, मूक फिल्म से हमारा तात्पर्य होता है कि जिस फिल्म में सिर्फ एक्टिंग होती है उसमें से साउंड नहीं आता है। तो प्रथम मूक फिल्म थी राजा हरिश्चंद्र, जो कि 1912 में आई थी। तो फ्रेंड्स, आप याद रखिएगा, भारत की प्रथम मूक फिल्म कौन सी थी? तो राजा हरिश्चंद्र। और इसका ये कब आई थी? तो 1912 में आई थी। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत की प्रथम बोलती हुई फिल्म। मीन ये है फ्रेंड कि जिसमें मूवी में एक्टिंग तो होती थी, साथ में साउंड भी आता था। तो फ्रेंड्स, भारत की प्रथम बोलती हुई फिल्म थी आलम आरा, जो कि 1931 में आई थी। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत की प्रथम टेक्निकल फिल्म जिसमें टेक्निक का यूज़ हुआ था। तो फ्रेंड्स, भारत की प्रथम टेक्निकल फिल्म थी झांसी की रानी। तो ये सारे पॉइंट्स आप याद रखिएगा फ्रेंड्स। हमारा नेक्स्ट है भारत की प्रथम थ्री डी फिल्म। तो फ्रेंड्स, भारत की प्रथम थ्री डी फिल्म थी my dear कुट्टी चातन। ठीक है, तो आप इसे ज़रूर याद रखेंगे। नेक्स्ट है फिल्म भारत की प्रथम प्रायोजित सीरियल। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम प्रायोजित सीरियल था हम लोग, जो कि 1983 में आया था। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट है भारत का प्रथम समाचार पत्र। तो फ्रेंड्स, आप याद रखेंगे भारत का प्रथम समाचार पत्र था बंगाल गजट, जिसकी पहली छपाई 1780 में हुई थी। फ्रेंड्स, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे ज़रूर याद रखेंगे क्योंकि ये आपसे बहुत ही सारे एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है भारत का प्रथम महिला रोजगार कार्यालय। तो फ्रेंड्स, भारत का प्रथम महिला रोजगार कार्यालय खुला था जयपुर में। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है हमारा देश में पहली बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रसारण। तो फ्रेंड्स, देश में पहली बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रसारण 15 अगस्त उन्नीस सौ बेरासी में हुआ था। तो फ्रेंड्स, आप इस पॉइंट को भी ज़रूर याद रखेंगे कि देश में पहली बार दूरदर्शन में रंगीन कार्यक्रमों का प्रसारण 15 अगस्त 1982 को हुआ था। नेक्स्ट है फ्रेंड, भारत का प्रथम हाई स्पीड ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क की शुरुआत। तो फ्रेंड्स, भारत के प्रथम हाई स्पीड ग्रामीण ब्रॉडबैंड नेटवर्क की शुरुआत हुई थी इदुक्की में, और ये इदुक्की कहाँ है? तो इदुक्की केरल में है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का वीडियो पसंद आया होगा। तो प्लीज़ हमारी वीडियोस लाइक कीजिए और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स में शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी बेनिफिट हो। Okay friends, thank you.